तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो सेशन स्टार्ट करते हैं, जो कि राजस्थान में agriculture supervision का एग्ज़ाम है और आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है ये वीडियो, अगर आप ये एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से। तो पहला जो क्वेश्चन है, भारत में किस फल का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? ठीक है दोस्तों, ये काफ़ी पुराना पेपर है तो मैं उसी के आंसर शीट के अनुसार बताऊंगा। तो पहला का आंसर जो है केला हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, which fruit is also known as poor man orange? गरीबों का संतरा किसे कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है सी, यानी कि टमाटर। अगर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की, इसमें पूछा गया विंटर चेरी के नाम से कौन सा औषधि पौधा जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अश्वगंधा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number fourth. Question number fourth में पूछा है ग्लेडियोलस फूल को क्या कहते हैं? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा स्पाइक। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, हेड किस फल का आर्थिक भाग है? ठीक है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पत्ता गोभी, यानी कि कैबेज। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, खीरा वर्गीय फसलों में पादप हार्मोन का सेक्स फॉर्म बदलने के लिए कब छिड़काव करते हैं? ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है राइट आंसर ये ऑप्शन है दो से चार सच्ची पत्ती अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें पूछा गया है कि दुर्गापुरा मधु किस फसल से संबंधित किस्म है? दुर्गापुरा मधु जो है वह किसकी किस्म है? क्वेश्चन नंबर सात का आंसर हो जाएगा खरबूजा, ये करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, अंगूर में संघाई की कौन सी विधि में सर्वाधिक उत्पादन प्राप्त होता है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर होगा पंडाल, यानी कि ट्रेनिंग सिस्टम पूछा है अंगूर के लिए जिसमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है वो है पंडाल सिस्टम। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा गया है राजस्थान के किन जिलों में किन्नौ का अधिकतम उत्पादन होता है? किन्नौ एक फ्रूट है, तो इसका उत्पादन राजस्थान में किस ज़िले में सबसे ज़्यादा होता है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा गंगानगर व हनुमानगढ़। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें पूछा गया है खजूर का प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑफ सूट के बिना, ऑफ सूट के द्वारा होता है। टेंथ का राइट आंसर यही हो जाएगा। दोस्तों जो मैं सारे आंसर बता रहा हूँ ये यहाँ की जो ऑफिशियल वेबसाइट थी वहाँ पे अपलोड की गए हैं, उसी का आंसर है। ठीक है, आंसर शीट के द्वारा ही मैं बता रहा हूँ। नेक्स्ट है, राजस्थान में अनार की कौन सी बहार सबसे उपयुक्त है? बहार ट्रीटमेंट होता है अनार में और गुआवा में भी होता है। तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सा बहार सबसे उपयुक्त है राजस्थान के क्षेत्र के लिए। ग्यारह का आंसर हो जाएगा मृग बहार। ठीक है, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीकन मैरीगोल्ड का वानस्पतिक नाम क्या है? ठीक है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा टैगेटस इरेक्टा। और जो टैगेटस पैचुला होता है वो फ्रेंच मैरीगोल्ड का होता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी विधि को सघन बागवानी कहा जाता है? सघन बागवानी यानी इंटेंसिव गार्डनिंग। ठीक है, इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा किचन गार्डनिंग। इंटेंसिव गार्डनिंग का एक फॉर्म है किचन गार्डनिंग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा क्वेश्चन नंबर चौदह से। इसमें पूछा गया है powdery mildew is a major disease of, यानी चूर्णी फफूंद कौन से फल की प्रमुख व्याधि होती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा, लगभग ये सभी में लगता है पाउडरी मिल्ड्यू, आम में भी लगता है, बेर में भी लगता है और अंगूर में, इसलिए उपरोक्त सभी होगा इसका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंदूरी इज वैरायटी ऑफ, सिंदूरी किसकी किस्म है? तो पंद्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा अनार। सिंदूरी जो है अनार की किस्म है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सिक्सटीन। इसमें पूछा गया कि आम का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा आम का प्रोडक्शन होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गुलाब की खेती में छटाई का समय है, तो प्रूनिंग का जो उपयुक्त समय है गुलाब में वो कौन सा होता है, किस माह में होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अक्टूबर से नवंबर माह में। कौन सा? अक्टूबर टू नवंबर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन, यहाँ पे पूछा गया है कि जैम बनाने के लिए कौन सा फल उपयुक्त रहता है। तो हमारे पास ऑप्शंस हैं केला, अनानास, अमरूद एंड मीठी नारंगी। लेकिन अगर हम राइट आंसर की बात करेंगे तो ये हो जाएगा अनानास। ठीक है, अट्ठारह का बी ऑप्शन सही है। ये मैं इसी की साइट के द्वारा अपलोड किए गए आंसर शीट के अनुसार मैं बता रहा हूँ, तो कोई भी आंसर इधर उधर हो आप चेक कर लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which fruit have highest in vitamin C. तो कौन सा ऐसा फ्रूट है जिसके पास सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है? इसका जो राइट आंसर होगा बारबटोस चेरी। ठीक है, इसके बाद किस में होता है? इसके बाद आंवला में होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसमें पूछा गया आम की बौनी किस्म कौन सी है? तो दशहरी, केसर, नीलम या आम्रपाली। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो आम्रपाली होगा, क्योंकि आम्रपाली को हाई डेंसिटी प्लांटिंग के रूप में भी यूज किया जाता है और यह एक बौनी किस्म है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्निहित शब्द का संधि विच्छेद होगा। यहाँ से हिंदी स्टार्ट हो गया है, तो अंतर्निहित शब्द का संधि विच्छेद इसमें से क्या होगा? इक्कीस का ऑप्शन है ए, राइट आंसर है अंतःधन निहित, तो ये हो जाएगा अंतर्निहित। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इसमें पूछा गया दैत्य धन अरि संधि विच्छेद का सही संधि शब्द क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन दैत्यारी। ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है संतोष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों जो संतोष है उसमें कौन सा उपसर्ग है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा सम। ठीक है, ये उसमें एक उपसर्ग है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फोर है इसमें पूछा गया किसमें प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। इसका आंसर नहीं दिया है तो आप अपने हिसाब से टिक करिएगा, और इसका भी आंसर नहीं दिया। काफ़ी क्वेश्चन हैं जिसके आंसर नहीं दिए गए हैं, तो आपको अपने हिसाब से लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में पूछा गया है वह कौन सा समास है जिसका उत्तर पद प्रधान होता है किंतु प्रथम पद द्वितीय पद की विशेषता बतलाता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा सी, कर्मधारय समास। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, इसमें पूछा गया है पशु पांशु पढ़ का क्रमशः सही अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सी का राइट आंसर हो जाएगा जानवर, रेत और मूल्य। ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सागर का पर्यायवाची नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा निर्जर, यह सागर का पर्यायवाची नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है रिक्त स्थान के लिए रेखांकित शब्द का उचित विकल्प चुनें। तो संपन्न व्यक्ति की व्यथा, यहाँ पे आपको रिक्त स्थान भरना है, नहीं जान सकता। इसका जो राइट आंसर होगा ट्वेंटी नाइन का डी, विपन्न। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर होगा, पहले तो क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो तीस का बी जो है निहारिका, यह शब्द शुद्ध है, ऐसा आंसर शीट में लिखा है, बट मुझे तो नहीं लग रहा है। खैर आप लोग मैच करा लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, आपकी सौजन्यता बनी रहेगी वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? थर्टी वन का आंसर दिया ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू, थर्टी टू में पूछा है सब लोगों से संबंध रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या है? सब लोगों से संबंध रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द है सार्वजनिक। ठीक, सभी लोगों से संबंध रखने वाला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिपुटेशन शब्द के लिए उचित परिभाषिक शब्द है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी, प्रतिनियुक्ति, ये करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, बहुत ही कठिन कार्य करना के लिए किस वाक्य में सही मुहावरे प्रयोग में लाया गया है? इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा थर्टी फोर का ए, संस्कृत पढ़ना लोहे के चने चबाना है, कोई आसान काम नहीं है, ये हो जाएगा इसका मुहावरा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, इसमें पूछा गया बैल का बैल गया, नौ हाथ का पगाहा भी गया, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा? इसका हो जाएगा सी, बहुत बड़ा घाटा होना, यानी बैल तो बैल गया ही और उसके साथ में नौ हाथ का जो रसरी यानी पगहा लगा होता है वो भी चला गया, रस्सी जो होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, इसमें पूछा गया है saline soils can be improved by, तो लवणीय मृदाओं को किस विधि से सुधारा जा सकता है? इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा निस्पंदन विधि, यानी लीचिंग के द्वारा। किसके द्वारा? लीचिंग के द्वारा हम इसको सुधार सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्टी सेवन। इसमें पूछा है what is the meaning of climate change, तो क्लाइमेट चेंज का मीनिंग क्या होता है? थर्टी सेवन का क्या है? डी ऑप्शन राइट आंसर है, क्योंकि जो क्लाइमेट होता है वो लॉन्ग टर्म रेंज के लिए लिया जाता है। यहाँ पे लिखा भी है कि more than thirty years change in weather parameters. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे पूछा है मृत्तिका कणों का व्यास कितना होता है, यानी क्ले, मृत्तिका किसको बोलते हैं? क्ले का जो पार्टिकल होता है उसका व्यास कितना होता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा लेस देन जीरो दशमलव जीरो जीरो दो मिलीमीटर से कम। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा हमारा, अमोनियम सल्फेट उर्वरक की तुल्यांकी अम्लीयता कितनी होती है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन 110। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। फोर्टी में पूछा गया है निम्न फास्फोरस उर्वरकों में से कौन सा अम्लीय मृदा में उपयोग हेतु उपयुक्त है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा A option rock phosphate. Rock phosphate जो होता है यह एक फास्फोरिक उर्वरक है और अम्लीय मृदा में उपयोग के लिए उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा द्विवर्षी खरपतवार का उदाहरण है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा इंकोरियम इंटाइबस। ठीक है, यह एक द्विवर्षी खरपतवार का उदाहरण है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे रहा आपका, spray of atrazine in low concentration act as type of anti transpirant, यानी कम सांद्रता में जब एट्राजिन का छिड़काव किया जाता है वह कौन से प्रकार का वाष्पोत्सर्जन रोधी के रूप में कार्य करता है? यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है प्रकाश परावर्तक, परत बनाने वाला, वृद्धि रोधक या रंध्र बंद करने वाला। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रंध्र बंद करने वाला, यानी स्टोमेटा क्लोजिंग टाइप का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 43। इसमें पूछा है आलू की सुसुप्तावस्था को दूर करने के लिए काम आने वाले रसायन निम्न में से कौन सा है? तो 43 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, थायोयूरिया। ठीक है, ये करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है 44, इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन से प्रकार के उर्वरक सामान्यतः भारत विदेश में निर्यात करता है? 44 का राइट आंसर हो जाएगा पोटैशिक उर्वरक, ये करेक्ट आंसर हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है कि सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर का अंश कितना प्रतिशत होता है? सिंगल सुपर फास्फेट, ठीक है, एसएसपी, इसमें पूछा है सल्फर का कंटेंट कितना होता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, 12% होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 46, इसमें पूछा गया है कि राजमा की फसल के लिए संस्तुत नत्रजन की मात्रा किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन सही है, 110 से 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। कितना? 110 से 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47, इसमें पूछा गया कि brown manuring a recent approach of weed control which is mostly used in crop of. तो ब्राउन मैन्योरिंग जो होता है खरपतवार नियंत्रण हेतु ब्राउन मैन्योरिंग जो कि एक विधि है, कौन सी फसल के लिए सामान्यतः अपनाई जाती है? इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी धान की सीधी बुआई के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी के बराबर होता है। एक हेक्टेयर सेंटीमीटर कितने लीटर पानी के बराबर होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एक लाख लीटर। कितना? वन लाख लीटर्स। ठीक है, ये एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी के बराबर होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे पूछा गया है कक्षस्थ कलिकाओं की शाखाओं में बढ़वार कहलाती है। तो growth of axillary buds into shoot is known as. दोस्तों जो क्वेश्चन अगर हिंदी में ना समझ में आए तो उसको अगर हम इंग्लिश में देख लेते हैं तो वो आसानी से समझ में आता है, तो इसलिए कंपैरिजन करके थोड़ा आंसर को सॉल्व करना पड़ेगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 49 का हो जाएगा शाखा निकलना, क्या कहलाएगा? ब्रांचिंग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है संकुल मक्का के प्रमाणित बीज उत्पादन हेतु न्यूनतम पृथक्करण दूरी कितना होता है? इसमें आइसोलेशन डिस्टेंस पूछा है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बी ऑप्शन 200 मीटर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 51। इसमें पूछा गया है जिया मेज एवर्टा का वानस्पतिक नाम है। इक्यावन का जो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन पॉपकॉर्न। कौन सा? पॉपकॉर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, which of the following is constituent element of chlorophyll. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम, क्योंकि क्लोरोफिल में जो होता है लास्ट में मैग्नीशियम पाया जाता है। इसके फार्मूला को अगर आप जानते होंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है दोस्तों कि जो गली इरोजन होता है, जिसको हम अवनालिका क्षरण भी कहते हैं, इसकी बढ़ती हुई अवस्था को क्या कहते हैं, यानी इसके बाद जो आता है वो क्या होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 53 का ए ऑप्शन, रिल क्षरण, यानी रिल क्षरण के बाद ही ये गली इरोजन आता है। ठीक है, ये पूछा गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 54। 54 में पूछा है वह पोषक तत्व जो स्टोमेटा की गति और पौधों की कोशिकाओं की स्फीत बनाए रखता है वह कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 54 का राइट आंसर हो जाएगा पोटेशियम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 55 कि मक्का की दो पंक्तियों के मध्य उड़द की एक या दो पंक्ति लगाना किसका उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 55 का राइट आंसर हो जाएगा कंपेनियन क्रॉप्स, यानी सहचर फसलों का यह उदाहरण है कि अगर मक्का की दो पंक्ति है उसके मध्य में हम उड़द की एक या दो पंक्ति लगा देते हैं तो वह सहचर फसल का उदाहरण होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55 के बाद 62, इसमें पूछा गया है भेड़ में समागम की क्रिया को कहते हैं। तो ऑप्शंस यहाँ पे हैं serving, tupping, covering and coupling, लेकिन इसका जो अगर हम राइट आंसर की बात करेंगे तो वो हो जाएगा टपिंग। ठीक है, भेड़ में समागम की क्रिया को टपिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अविकालीन is a breed of, अविकालीन किसकी नस्ल है। 63 का राइट आंसर हो जाएगा सी, यह एक भेड़ की नस्ल है।
अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि किस पशु के दूध में इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होती है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 64 का ऑप्शन नंबर सी, ऊँटनी के दूध में जो है इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रट या मस्त अवस्था किस पशु में देखने को मिलती है? यह एक अवस्था है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऊँट। रट और मस्त अवस्था जो होती है यह ऊँट में देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 66, इसमें पूछा गया है the etiology of H S disease in animal. तो हेमोरेजिक सेप्टिसेमिया इसको बोलते हैं एच एस को। यहाँ पे लिखा भी है पशु में गलघोटू बीमारी का कारण क्या है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जीवाणु। पशुओं में जो गलघोटू बीमारी होती है उसका राइट आंसर है जीवाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty six, sixty seven sorry, दुग्ध बुखार बीमारी का कारण है। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? Question number sixty seven option number D. यह एक मेटाबॉलिक प्रकार की बीमारी है जिसको हम हिंदी में बोलते हैं उपापचयी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि पशुओं में खुरपका मुंहपका बीमारी का कारण क्या है। तो दोस्तों पशुओं में जो खुरपका मुंहपका बीमारी होती है यह वायरस के कारण होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा क्वेश्चन नंबर 69, इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी गाय की नस्ल भारवाहक के लिए जानी जाती है। तो 69 का ऑप्शन हो जाएगा नागौरी। इनमें से जो है भारवाहक नस्ल के लिए नागौरी जानी जाती है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे पूछा गया है कि वयस्क गाय का स्थायी दांत सूत्र क्या है, permanent teeth formula of adult cow. ठीक है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए ऑप्शन करेक्ट है। इंसीजर ये हो गया, और प्रीमोलर, मोलर और ये, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 71, इसमें पूछा गया है कि वसा की मात्रा भैंस की किस नस्ल में सर्वाधिक पाई जाती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 71 का ऑप्शन डी भदावरी।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सेवेंटी टू, इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है। तो हमें आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू का। राठी जो है ये एक भैंस की नस्ल नहीं है। बाकी मुर्रा हो गया, सुरती हो गया, नीली रावी हो गया, ये सब भैंस की नस्ल हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है कि हंसियाकार सिंह भैंस की किस नस्ल का प्रमुख लक्षण है। तो जो हंसियाकार सिंह होता है यह किस भैंस की प्रमुख लक्षण है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सुरती। कौन सा? सुरती का भैंस होती है, उसके जो सींग होते हैं वो हंसियाकार होते हैं। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है भारत की बकरियों की सबसे बड़ी नस्ल है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जमुना पारी। कौन सा? जमुना पारी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नेशनल गोट रिसर्च इंस्टीट्यूट, यह मखदुम में स्थित है। कहाँ पर? मखदुम में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्म श्री कृपाल सिंह शेखावत का संबंध है। जो पद्म श्री कृपाल सिंह शेखावत हैं इनका संबंध किस चीज़ से है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ब्लू पॉटरी। ठीक है, ब्लू पॉटरी से ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, इसमें पूछा गया है कि राजकुमार अजीत सिंह को जोधपुर का राज्य पुनः दिलाने में किसका योगदान सर्वाधिक रहा है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हम ए ऑप्शन, यानी वीर किसका रहा? वीर दुर्गादास राठौड़, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, इसमें पूछा गया कि राजस्थान की अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों से होती है? तो इसका जो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर सी, दक्षिणी पश्चिमी हवाएं, यानी साउथ वेस्ट विंड्स। ठीक है, दक्षिणी पश्चिमी हवाएं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है? जसनाथी संप्रदाय के द्वारा पूछा गया है इसमें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ए ऑप्शन, अग्नि नृत्य। ठीक है, जसनाथी संप्रदाय के जो लोग होते हैं वो अग्नि नृत्य करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 80। इसमें पूछा गया है कि राजस्थान के निम्नलिखित में से किस शहर में होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बीकानेर। बीकानेर राजस्थान का शहर है जहाँ पर होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 81। इसमें पूछा गया राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ हुआ? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 81 का सी ऑप्शन बिजोलिया। कहाँ से? बिजोलिया से राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ हुआ था सबसे पहले। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है 82। इसमें पूछा गया है कि राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो 82 का राइट आंसर हो जाएगा C option George Abraham Grierson ने। ठीक है, ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 83, राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना किस वर्ष में की गई? तो Rajasthan state dairy development corporation कब इस्टेब्लिश हुआ था यह पूछा गया है। इसका जो राइट आंसर होगा 1975 में इस्टेब्लिश्ड हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है संत गुण सागर व नाम माला किस संत द्वारा रचित है? ये रचना है, इसका नाम पूछा गया है किसने इसकी रचना की है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन दादू। किसने किया है? दादू ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85 जिसको हमें मैच करना है। तो यहाँ से हम देखते हैं जो सबसे पहले सुमेल करना है हमें क्वेश्चन नंबर 85। ठीक है, इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा बी ऑप्शन। बी ऑप्शन में कौन सा है? ये वाला। हम यहाँ पे आप मैच कर लीजिएगा, ये करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 86 है। इसमें पूछा गया है कि एक लिंग महात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? एक लिंग महात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? क्वेश्चन नंबर 86 का राइट आंसर है संस्कृत। किस भाषा में लिखा हुआ है? संस्कृत भाषा में लिखा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 87, इसमें पूछा गया है बीजा व माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएं हैं? क्वेश्चन नंबर 87 की राइट आंसर है ए ऑप्शन सांसी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 88, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी झील जग मंदिर व जग निवास के लिए प्रसिद्ध है? जग मंदिर और जग निवास के लिए कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पिछोला झील। यह झील जो है जग मंदिर और जग निवास के लिए प्रसिद्ध है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 89, इसमें पूछा गया है दोस्तों कि पुरुषों द्वारा पहने जाने वाले आभूषण निम्न में से कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 89 का बी, मुर्किया। क्या है? मुर्कियाँ। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो चूप नामक आभूषण का संबंध किससे है? तो क्वेश्चन नंबर 90 का राइट आंसर हो जाएगा ए, चूप जो होता है यह दांत से संबंधित है। नेक्स्ट है गमेती निम्नलिखित में से किस जनजाति के लोगों के नेता होता है? 91 का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन भील जनजाति। जो गमेती होते हैं <clears throat> इनका जो नेता होता है वो भील जनजाति का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन रहा Katargarh was living area zone of which fort of Rajasthan. Katargarh जो है राजस्थान के किस जिले का निवास क्षेत्र था? इसमें राइट आंसर जो होगा दोस्तों 92 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कुंभलगढ़। जो कटारगढ़ है राजस्थान का वह कुंभलगढ़ जिले का क्षेत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, इसमें पूछा गया है कि केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान में स्थित है, कहाँ पर स्थित है, वो जगह का नाम पूछा है। 93 का राइट आंसर हो जाएगा D option Jodhpur. Central arid zone research institute situated in Jodhpur. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? जो राजस्थान कबीर यात्रा होता है वह किस क्षेत्र में होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों गायन क्षेत्र से होता है। ठीक है, कहाँ से? गायन क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से असंगत युग्मों का चयन कीजिए। ठीक है, जो सही सुमेलित नहीं है हमें वो चुनना है। क्वेश्चन नंबर 95 का राइट आंसर हो जाएगा डी, जो ऊँट महोत्सव है वह जैसलमेर में नहीं होता है, यह असंगत युग्मक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, flying squirrel is found in which state of in which of the following place. ठीक है, जो फ्लाइंग स्क्वायरल होती है राजस्थान में किस स्थान पर उड़न गिलहरी पाई जाती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सीता माता वन्यजीव अभयारण्य। जो सीता माता वन्यजीव अभयारण्य है यानी सीता माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहाँ पर उड़न गिलहरी पाई जाती है। कौन सी? फ्लाइंग स्क्वायरल। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97। इसमें पूछा गया है कि राजस्थान के लांगुरिया गीतों का संबंध है। जो लांगुरिया गीत होता है वह राजस्थान में गाई जाती है, लेकिन इसका संबंध किन लोगों से है? 97 का राइट आंसर हो जाएगा कैला देवी। किससे है? कैला देवी से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों जो बाला किला है वह राजस्थान के अलवर ज़िले में स्थित है। कहाँ पर? अलवर ज़िले में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 99 पूछा गया है चंद्रभागा मेला राजस्थान के निम्नलिखित में से किस ज़िले में आयोजित किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो झालावाड़ में होता है। कहाँ पर? झालावाड़, ये राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है national level centre for mustard research is situated at. तो राष्ट्रीय स्तर का सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? राजस्थान का पूछा है, राजस्थान का है वहाँ पे ही होगा। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों हंड्रेड का ए सेवर में। कहाँ पर? सेवर में। तो दोस्तों ये सौ क्वेश्चन हो गए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। और एग्रीकल्चर से जुड़ी नए एग्ज़ाम्स के पेपर के लिए या भी कोई भी एग्रीकल्चर से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमें इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं at the rate agrihindustan. वहाँ पे हमारा पेज है जहाँ पे आपको नए सारे अपडेट मिलते रहेंगे। तो अब चलते हैं फिर, तब तक के लिए नमस्कार।